नमस्कार आप देख रहे हैं आर एटी न्यूज 18 साल से बड़ा व्यक्ती मर्जी से चुन सकता है धर्म सुप्रीम कोट ने धर्मांतरन रोकने से रूजूड़ी याजिका खारीजी क्या है पूरा मामला यह हम आपको बताते हैं सुप्रीम कोट ने काला जादू और जबरन धर्मांतरन को नियंतरत करने के लिए केंद्र को नर्देश देने के अनुरूत संबंधी याजिका पर सुनवाई से इस शुक्रवार को इनकार करते हुए कहा कि 18 वर्ष से अधिक उम्र का व्यक्ति अपना धर्म चुन्नी के लिए स्वतंतर है जस्टिस आर एफ नरीमन, जस्टिस बी आर गई और जस्टिस रुशी केस राय की पीट ने याजिकरता वकील अश्वनी उपाध्याई की तरफ से पेश हुए वरिस्ट अधिवक्ता शंकर नारायन से कहा अनुछेद 32 के तहर यह किस तरह की याजिका है हम आप पर भारी ज कारण नहीं है पीट ने शंकर नारायन से कहा समविधान में प्रचार शब्द को शामिल किये जाने के पीछे कारण है इसके बाद शंकर नारायन ने याजिका वापस लेनी और सरकार एवं विधि आयोक के समक्ष प्रतिवेदन दायर करने की अनुमती मांगी है पीट ने व याजिकर्ता ने अर्जी में कहा कि जबरन धर्म परिवर्तन के लिए काला जादू के इस्तमाल पर रोक लगाई जाए देश में हर हपते यह सब हो रहा है जिसको रोकने के लिए कानुन की जरूरत है इसके लिए शाम, दाम, दंट, भीट का इस्तमाल हो रहा है याजिका मे कहा गया है कि काला जादू अंद विश्वास धार्मिक श्वतंतरता नहीं है इसमें कहा गया है कि सरकार अंदर राश्ट्रे कानून से भी बंधी है जिसमें कहा गया है कि सरकार का करतव्य है कि वो अपने हर नागरिकी सुरक्षा करे